रहेगा। क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए। इलेक्ट्रिक करंट की यूनिट क्या होती है? इलेक्ट्रिक करंट की इकाई आपको बतानी है क्या होती है। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए दोस्तों, सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, एम्पेयर जो होती है इलेक्ट्रिक करंट की यूनिट आपकी होती है। क्वेश्चन नंबर दो है, प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? What is the unit of resistance. Resistance आपका जब भी पूछे तो सही आंसर क्या रहेगा? ओम इसका सही आंसर रहेगा, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही कर लें। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है, हीटर का एलिमेंट किस धातु का होता है? या फिर क्वेश्चन एग्जाम में इस तरह से आता है, हीटर का एलिमेंट किस धातु का बना होता है? ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, नाइक्रोम की बनी होती है हीटर का एलिमेंट। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, फ्यूज तार किससे बनी होती है? जो फ्यूज वायर होती है ये किसकी बनी होती है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, टिन और सीसा की बनी होती है फ्यूज वायर। क्वेश्चन नंबर पांच है, बिजली में लगी आग को बुझाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? जो आपकी शॉर्ट सर्किट हो जाता है या फिर आपकी बिजली से जो आग लगती है इसे बुझाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? जल्दी से बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, पायरिन अग्निशामक। पायरिन अग्निशामक का प्रयोग जो है बिजली से लगी आग को बुझाने के लिए किया जाता है। आपको बताना है इस पायरिन अग्निशामक में किस गैस का प्रयोग किया जाता है, जल्दी से कमेंट करके सही आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, सूर्य का ताप किसके द्वारा मापा जाता है? जो सूर्य का टेम्परेचर होता है, sun temperature measure by, option आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए। सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, पायरोमीटर द्वारा जो है उच्च ताप मापा जाता है। आपको कल करवा चुका हूं जीव विज्ञान की क्लास में, जो पायरोमीटर होता है इसका प्रयोग उच्च ताप को मापने के लिए किया जाता है, जैसे आपके सूर्य हो गए, तारे हो गए, उनके लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सात आपका इंपॉर्टेंट है, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? सूर्य की किरणों की तीव्रता जो मापी जाती है किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा।
इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, एक्टियोमीटर। एक्टियोमीटर द्वारा जो है आपका सूर्य की किरणों की तीव्रता मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चलिए क्वेश्चन नंबर आठ है, कौन सा तापमान सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों पैमाने पर समान होता है? आपको बताना है सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट जो होते हैं किस ताप पर समय समान आपके होते हैं। तो आप सभी का सही आंसर आया ऑप्शन नंबर सी, इसका सही रहेगा माइनस फोर्टी डिग्री पर। माइनस फोर्टी डिग्री पर आपके सेल्सियस और या फिर सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट जो होते हैं आपके समान होते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है, परम शून्य ताप होता है। जो परम शून्य ताप होता है ये कितने डिग्री सेल्सियस आपका होता है? जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो जो भी ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड जो होता है ये परम शून्य ताप आपका होता है। क्वेश्चन नंबर दस है, ऊष्मा का सर्वाधिक सुचालक होता है। यह ऑप्शन पर डिपेंड करता है क्वेश्चन आपका, ऊष्मा का सर्वाधिक सुचालक होता है लकड़ी, प्लास्टिक, तांबा या फिर लोहा। दो ऑप्शन आपके आते हैं तांबा और लोहा। जल्दी से बताइए इनमें से सही आंसर क्या रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो भी बता रहे हैं इसका सही आंसर रहेगा तांबा। आपको बताना है धातु में से कौन सा सर्वाधिक ऊष्मा का सुचालक होता है। जल्दी से कमेंट करके सही आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपका इंपॉर्टेंट है, प्रेशर कुकर में बहुत कम समय में तैयार हो जाते हैं। प्रेशर कुकर में कोई भी वस्तु जो है कम समय में तैयार हो जाती है, किसके कारण? जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, जल का जो क्वथनांक होता है ये प्रेशर कुकर में क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, इसलिए प्रेशर कुकर में जो कोई भी वस्तु होती है जल्दी तैयार हो जाती है। क्वेश्चन नंबर बारह है, ऑडियोमीटर द्वारा क्या मापा जाता है? ऑडियोमीटर का प्रयोग जो है क्या मापने के लिए किया जाता है? जल्दी से सही आंसर बताइए दोस्तों, सही आंसर क्या रहेगा? तो जो भी ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं इसका सही आंसर रहेगा ध्वनि की तीव्रता जो है ऑडियोमीटर से मापी जाती है। ऑडियो यानी हमारे जो हेडफोन होते हैं, ठीक है, ऑडियो वाले होते हैं, ठीक है, ऑडियो देते हैं यानी आवाज देते हैं, तो आवाज है आपकी किससे आती है, आवाज को ध्वनि भी कहा जाता है, तो इससे आप याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, वायुमंडलीय दाब को मापने का यंत्र होता है। जो आपका वायुमंडलीय दाब होता है इसको किसके द्वारा मापा जाता है? जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा?
तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, बैरोमीटर द्वारा जो है वायुमंडलीय दाब मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, समुद्र की गहराई का मापक यंत्र है। समुद्र की गहराई का मापक यंत्र कौन सा, यानी समुद्र की गहराई किस यंत्र से मापी जाती है? चलिए जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, फैदोमीटर द्वारा जो है समुद्र की गहराई मापी जाती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, वायुमंडल की आर्द्रता को मापने वाला यंत्र है। वायुमंडल की आर्द्रता जो है ये किसके द्वारा मापी जाती है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों, सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, वायुमंडल की आर्द्रता जो है हाइग्रोमीटर द्वारा मापी जाती है। क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने है, रक्त दाब के मापन किया जाता है। जो रक्त दाब होता है इसका मापन किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए। क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, सही आंसर क्या रहेगा? तो जो भी ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं, स्फेग्नोमैनोमीटर, स्फेग्मोमैनोमीटर द्वारा जो है ब्लड प्रेशर या फिर रक्त दाब मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। जो आपकी रासायनिक ऊर्जा होती है, केमिकल एनर्जी होती है, इलेक्ट्रिक एनर्जी में कौन कन्वर्ट करता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो जो भी ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं सही आंसर रहेगा विद्युत सेल। जो विद्युत सेल होता है ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। और तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और वीडियो देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। क्वेश्चन नंबर अठारह आपके सामने है, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। जो आपका प्रकाश ऊर्जा होती है उसे विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? बहुत सिंपल सा आंसर रहेगा इसका, ऑप्शन नंबर सी रहेगा, जो आपके सौर सेल या फिर फोटो इलेक्ट्रिक सेल होता है, कह सकते हैं फोटो इलेक्ट्रिकल सेल को ही सौर सेल कहा जाता है। तो ये आपका प्रकाश ऊर्जा को किसमें बदलता है? विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, डायनेमो परिवर्तित करता है। अब याद रखें क्वेश्चन 2019, 2018, 2017 में पूछा जा चुका है। डायनेमो जो होता है ये परिवर्तित करता है, ये कौन सी ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है? चलिए जल्दी से सही आंसर बताइए।
सही आंसर रहेगा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। कौन सा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? सही आंसर रहेगा option number B. Option number B सही कर लें। क्वेश्चन नंबर 20 है, माइक्रोफोन परिवर्तित करता है। जो माइक्रोफोन होता है, ठीक है, जिससे मैं आपकी आवाज रिकॉर्ड कर रहा हूं, ये हमारा माइक्रोफोन है, ये आपका किस एनर्जी को किस एनर्जी में कन्वर्ट करता है? जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो याद रखें जो माइक्रोफोन होता है, मैं आपको बोल रहा हूं ये मेरी ध्वनि जा रही है, इसमें ध्वनि जा रही है और ये इसमें कन्वर्ट कर रहा है, ये आपकी विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहा है, यानी ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। क्वेश्चन नंबर 21 है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा परिवर्तित करता है। विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कौन परिवर्तित करता है? Mechanical energy to electric energy converted. जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही रहेगा, जो भी बता रहे हैं। मोटर जो होती है ये केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करती है। क्वेश्चन नंबर 22 है, इंजन जो होता है, ठीक है, आपका इंजन जो होता है ये किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में कन्वर्ट करता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ऊष्मीय ऊर्जा को, जो आपकी ऊष्मीय ऊर्जा होती है इसे यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है इंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, जिसे हम ईसीजी कहते हैं, ईसीजी संबंधित होता है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, इसके आपकी फुल फॉर्म भी पूछी जाती है तो नोट कर लें। और ये आपका किससे संबंधित होता है? तो जो भी सही आंसर बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, हृदय से संबंधित रहता है ईसीजी। क्वेश्चन नंबर 24 है, ईईजी का संबंध होता है। ईईजी का संबंध किससे होता है? जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा। तो जो भी ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं सही आंसर रहेगा मस्तिष्क। थोड़ा सा सही कर ले, मस्तिष्क आपका यहाँ गलती हुआ है, मस्तिष्क से संबंधित होता है आपका ईईजी। अब आपके लिए क्वेश्चन है, ईईजी की फुल फॉर्म क्या होती है, ये कमेंट करके आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने है, अलीजा टेस्ट संबंधित होता है। जो अलीजा टेस्ट होता है ये किससे संबंधित रहता है? कैंसर, एड्स, टीबी या इनमें से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। जल्दी से सही आंसर क्या रहेगा? तो ईसीजी जो होता है आपका किससे संबंधित रहता है? एड्स से संबंधित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है। जो वुमेन होती है इनकी नसबंदी को क्या कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा।
तो जो भी ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं सही आंसर रहेगा ट्यूबोवेक्टोमी। ट्यूबेवेक्टोमी जो होती है, ठीक है, याद रखें ट्यूबेवेक्टोमी जो होती है ये स्त्रियों की नसबंदी कहलाती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, पुरुषों की नसबंदी को कहा जाता है। जो पुरुषों की नसबंदी होती है इसे क्या कहा जाता है? जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा। तो जो भी ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं सही आंसर रहेगा वैसेक्टोमी। वैसेक्टोमी जो होती है ये पुरुषों की नसबंदी कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 28 है, कवकों का अध्ययन कहलाता है। जो फंगी होती है इनकी स्टडी को क्या कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा। तो जो भी ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं माइकोलॉजी, माइकोलॉजी इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, फलों का अध्ययन कहलाता है। फलों का अध्ययन कहलाता है, study of fruits is called. तो जो भी ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं पोमोलॉजी, फलों के अध्ययन को पोमोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, शैवाल का अध्ययन कहलाता है। शैवाल के अध्ययन को या फिर स्टडी को क्या कहा जाता है? जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा। तो उसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, थोड़ा सा सही कर लें, फाइकोलॉजी। फाइकोलॉजी जो होता है आपका माइको है, यहाँ थोड़ा आपका फाइकोलॉजी हो जाएगा। शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 31 है, वायरस का अध्ययन कहलाता है। जो वायरस होता है इसके अध्ययन को क्या कहा जाता है? Study of virus is called it. जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो वायरस के अध्ययन को क्या कहा जाता है? वायरोलॉजी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 32 है, इंसुलिन की खोज किसने करी थी? इंसुलिन की खोज, हु डिस्कवर्ड इंसुलिन? जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा। तो ऑप्शन नंबर 20 का सही रहेगा, वेटिंग ने जो है किसकी खोज करी थी? इंसुलिन की खोज करी थी। अब आपके लिए सिंपल सा क्वेश्चन है, इंसुलिन जो होता है ये कहाँ से स्रावित होता है? जल्दी से कमेंट करके बताइए। क्वेश्चन नंबर 33 है, उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और अगर तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। क्वेश्चन नंबर 33 है, विश्व का पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण डैश ने करा था। फर्स्ट ह्यूमन ट्रांस प्लांट, ठीक है, जो हार्ट को परिवर्तित करा या फिर प्रत्यारोपण करा था, सबसे पहले विश्व में किसने करा था? जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो सही आंसर रहेगा option number A Christiano Barnard. Christian Barnard जो थे इन्होंने सबसे पहले मानव का हृदय प्रतिरोपण करा था। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, हैजे के टीके की खोज किसने करी थी? जो हैजा होता है इसके टीके की खोज किसने करी थी? और एग्जाम में आपका ये दो से तीन बार क्वेश्चन पूछा चुका है। जो हैजा जो होता है ये किसके द्वारा होता है? ये आपका जो दूषित, ठीक है, दूषित जल द्वारा जो होता है आपका हैजा होता है। और हैजे के टीके की खोज किसने करी थी? रॉबर्ट कोच ने जो है, option number C Robert Koch ने हैजे के टीके की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, डीएनए की खोज किसने करी थी? जो आपके डीएनए होता है इसकी खोज किसने करी थी? सही आंसर रहेगा option number C, option number A, माफ करें option number B James Watt and Crick ने। जेम्स बाट ओ तथा क्रिक ने जो है किसकी खोज करी थी? डीएनए की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? पेनिसिलिन की खोज किसने करी थी? आपको पता होना चाहिए पेनिसिलिन जो होती है एक प्रकार की एंटीबायोटिक होती है। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है और आपको बताना है पेनिसिलिन जो है कहाँ से प्राप्त की जाती है। और पेनिसिलिन की खोज किसने करी थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने करी थी। ऑप्शन नंबर बी सही कर लें। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, रक्त परिवहन का खोजकर्ता किसे माना जाता है? रक्त परिवहन का खोजकर्ता किसे माना जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए दोस्तों, सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा option number A William Harvey. William Harvey ने जो है रक्त परिवहन की खोज करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, होम्योपैथी चिकित्सा संबंधित है। जो होम्योपैथी मेडिसिन जो होती है या चिकित्सा जो होती है ये आपकी किससे रिलेटेड है, यानी आपको साइंटिस्ट का नाम बताना है। तो सही आंसर रहेगा option number A Samuel Hahnemann. Hahnemann ने जो है होम्योपैथी चिकित्सा जो है इसकी खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, चेचक के टीके की खोज किसने करी थी? जो स्मॉल पॉक्स होता है, चेचक आपका होता है, इसकी वैक्सीन की खोज किसने करी थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा।
तो सही आंसर करेगा option number C Edward Jenner ने। एडवर्ड जेनर ने जो है चेचक के टीके यानी वैक्सीन की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर चालीस है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेबीज के टीके की जो रेबीज वैक्सीन होती है ये किसने डिस्कवर यानी किसने खोजी थी? जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो सही आंसर रहेगा option number B Louis Pasteur. Louis Pasteur ने जो है रेबीज के टीके की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, बैक्टीरिया या फिर जीवाणु की खोज किसने करी थी? Who discovered bacteria? जल्दी से बताइए जो बैक्टीरिया होता है या जीवाणु होता है इसकी खोज किसने करी थी? तो सही आंसर रहेगा option number A Leeuwenhoek. Leeuwenhoek ने जो है आपके बैक्टीरिया की खोज करी थी। अब क्वेश्चन नंबर बतालीस आपके सामने है, विषाणु यानी वायरस की खोजकर्ता माना जाता है। विषाणु या फिर वायरस का खोजकर्ता किसे माना जाता है? डिस्कवरी ऑफ दी वायरस, यहां से कर लें डिस्कवरी दी वायरस, तो डिस्कवरी किसने डिस्कवर किया था वायरस? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी इवानोवस्की। इवानोवस्की ने जो है वायरस की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बीसीजी के टीके की खोज किसने करी थी? Who discovered the vaccine of BCG? अब आपके लिए क्वेश्चन है, आपको बताना है बीसीजी की फुल फॉर्म क्या होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए बीसीजी की फुल फॉर्म क्या होती है। और बीसीजी के टीके की खोज किसने करी थी? कॉलमेट ने। ऑप्शन नंबर डी कॉलमेट ने जो है बीसीजी की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर चौतालीस है, हरगोविंद खुराना इनमें से किससे संबंधित है? भारतीय मूल के वैज्ञानिक हैं, इन्हें जो है इस खोज के लिए क्या मिला था? नोबेल प्राइज भी मिला था। ये आपके लिए क्वेश्चन है, हरगोविंद खुराना को जो है किस वर्ष जो है नोबेल प्राइज दिया गया था और इन्होंने किसकी खोज करी थी? जेनेटिक कोड, यानी ऑप्शन नंबर सी कर लें, जेनेटिक खोज करी थी। ठीक है, जेनेटिक कोड की खोज किसने करी थी? हरगोविंद खुराना ने करी थी। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, परमाणु भट्टी या फिर न्यूक्लियर रिएक्टर की खोज किसने करी थी? या फिर कह सकते हैं परमाणु बम या फिर न्यूक्लियर रिएक्टर की खोज किसने करी थी? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। सही आंसर रहेगा option number B Enrico Fermi. Enrico Fermi ने जो है परमाणु भट्टी या फिर न्यूक्लियर रिएक्टर की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, चार्ल्स बेबेज। चार्ल्स बेबेज इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस इंपॉर्टेंट है, प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किसने किया था? प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किसने करा था? जल्दी से आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा option number B Gutenberg. J Gutenberg ने जो है प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार करा था। और ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से एक या दो साल पहले पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, टेलीविजन की खोज किसने करी थी? टेलीविजन की खोज किसने करी थी? Who invented या फिर discovery the television, important question है, सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर कौन सा? Option number D John Logie Baird. John Logie Baird ने जो है टेलीविजन की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर उनचास है, टेलीस्कोप के खोजकर्ता माने जाते हैं। टेलीस्कोप के खोजकर्ता कौन माने जाते हैं? Charles Babbage, Galileo, Louis Pasteur या फिर लॉगी बेयर्ड। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, गैलीलियो ने टेलीस्कोप की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर पचास आपके लिए है, ए के फोर्टी सेवन की खोज किसने करी थी? जो ए के फोर्टी सेवन है ये आपकी, इनकी खोज किसने करी थी बता दूं, ये आपके रशियन थे, ठीक है, ये आपके रशियन थे। नाम आपको बताना है, ऑप्शन आपके सामने है, मिखाइल या फिर अखाल खिली, मिखाइल खली या फिर इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन भी ज़्यादा मुझे डालने नहीं आते तो ऑप्शन नंबर आपको पता लग जाएगा कौन सा सही रहेगा। अब जल्दी से बताएं पचास में से आपके कितने सही थे। अगर आपके पैंतीस भी सही हो रहे हैं तो आपकी सिलेक्शन हो जाएगी, बाकी आपके बीस या तीस बनने हैं, ठीक है, तीस के करीब बनने हैं तो थोड़ी से और पढ़िए, ठीक है, और सी मेहनत करिए कि आपका जो स्कोर रहेगा पचास में से हमेशा जो है चालीस के ऊपर ही रहे। बाकी अब तक वीडियो को लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक कर दे, वीडियो को शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। बाकी अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।